हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. Video को पूरी तरह देखना, अच्छा लगे तो वहाँ Like share and Subscribe करना। दोस्तों आज हम बात करेंगे bank privatisation news के बारे में। दोस्तों रिसेंट अपडेट के अनुसार फाइनली सरकार ने Central Bank of India and Indian Overseas Bank का नाम प्राइवेट करने के लिए फाइनल कर लिया है। इन दोनों में सरकार अपनी इक्यावन परसेंट की हिस्सेदारी पहली दफा में बेचेगी। इस खबर से दोनों बैंक का शेयर आज बीस परसेंट तक बढ़ा है। दोस्तों सरकार इन दोनों बैंक में हिस्सेदारी घटाने के लिए बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट में चेंज करेगी और कुछ अन्य बैंकिंग रूल्स में भी चेंज करेगी। सरकार ने टोटल चार सरकारी बैंक में हिस्सेदारी कम करने की योजना बनाई है। इसमें दोनों बैंक के इन दोनों के अलावा bank of Maharashtra and bank of India भी शामिल है। लेकिन दोस्तों अभी सिर्फ दो बैंक का नाम आया है, वो है Central Bank of India and Indian Overseas Bank. सरकार ने बजट में भी इन दोनों सरकारी बैंकों का नाम दिया था प्राइवेटाइजेशन के लिए। दोस्तों मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सरकार के थिंक टैंक नीति आयोग ने इन दोनों बैंकों का नाम को चुना था एंड bank of India भी इस लिस्ट में शामिल है प्राइवेट होने के लिए। तो दोस्तों finally Indian overseas bank and Central Bank of India ये दोनों बैंक कंफर्म हो गए हैं प्राइवेट होने के लिए। पहले ये दोनों बैंक पहली फेज में प्राइवेट होंगे एंड उसके बाद बाकी जो दो बैंक बचे वो दूसरे फेज में प्राइवेट होंगे। तो पहले ये जो India Indian Overseas Bank and Central Bank of India ये दोनों बैंक इस फाइनेंशियल ईयर की आखिर तक प्राइवेट हो जाएंगे एंड बाकी जो दोनों बैंक बचे जो Bank of Maharashtra and Bank of India ये दोनों बैंक भी इस वर्ष की फाइनेंशियल ईयर की आखिर तक प्राइवेट हो सकते हैं। तो प्राइवेट होने पर इस बैंक के अकाउंट होल्डर पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, यानी फ़ायदा क्या होगा एंड नुकसान क्या होगा। दोस्तों अकाउंट होल्डर का जो भी पैसा इन चार बैंकों में जमा है उस पर कोई खतरा नहीं है, आप, आपका जो पैसा है वो एकदम सेफ रहेगा। खाता रखने वालों को फ़ायदा ये होगा कि प्राइवेटाइजेशन होने के बाद डिपॉजिट्स एंड लोन जैसे बैंकिंग सर्विस में पहले के मुकाबले बेहतर तरीके से मिल सकेंगे। एंड एक परेशानी ये होगा कि कुछ मामलों में आपको ज़्यादा चार्जेस देना होगा। जैसे सरकारी बैंक की सेविंग अकाउंट में मिनिमम बैलेंस एक हज़ार या दो हज़ार या उसके नीचे होता है, लेकिन जो प्राइवेट बैंक होता है कुछ प्राइवेट बैंक में आप मिनिमम बैलेंस आपको पाँच हज़ार या दस हज़ार रखना होता है। तो अगर आपका बैंक प्राइवेट हो जाएगा तो आपको प्राइवेट बैंक के अनुसार आपको मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना होगा, नहीं तो आपके अकाउंट में चार्जेस लगेगा। तो दोस्तों अभी बारह सरकारी बैंक है, इनमें से चार के प्राइवेट हो जाने के बाद आठ सरकारी बैंक रहेंगे। तो आए जानते बारह सरकारी बैंक का नाम के बारे में। अभी Bank of Baroda, Bank of India, Bank of Maharashtra, Canara Bank, Central Bank of India, Indian Bank, Indian Overseas Bank, Punjab National Bank, then Punjab and Sind Bank, Union Bank of India, U C O Bank and State Bank of India यानी एस बी आई अभी सरकारी बैंक है। दोस्तों bank privatisation को लेकर जो भी अपडेट आया है मैं आपको बताया हूँ, ये आगे अपडेट चेंज भी हो सकता है, इसलिए नए नए अपडेट के लिए चैनल को जरूर Subscribe करें। तो दोस्तों ये रहा bank privatisation के ऊपर एक छोटा सा वीडियो। ये वीडियो कैसा लगा अपनी कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो वहाँ Like share and Subscribe करना। Thank you for watching.